नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे हमारे देश के न्याय की देवी के आंखों पर पट्टी क्यों बंधी होती है। क्योंकि आप लोग अक्सर देखे होंगे किसी भी न्यायालय में यदि जाते हैं तो वहाँ एक महिला आंख पर पट्टी बांधे हुए तराजू लेकर खड़ी होती है, लेकिन उस देवी, न्याय की देवी के आंख में पट्टी क्यों बंधी होती है, यह बहुत कम आदमी ही जानते हैं। आज इस चैनल के माध्यम से हम लोग यही जानेंगे कि न्याय की देवी के आंखों पर पट्टी क्यों बंधी होती है। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं, जो नए हैं, वो अवश्य लाल कलर का बटन का सब्सक्राइबर का बटन है उसे अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा अधिक से अधिक इसे फेसबुक, इंस्टाग्राम या जो भी सुविधा हो उस पर शेयर करें, जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर दें। आज हम लोग जानेंगे कि हमारे देश के न्यायालयों में आंख पर पट्टी बांधे एक महिला को दिखाया जाता है, जिसे न्याय की देवी कहा जाता है या जो हमारे न्याय व्यवस्था की न्याय की देवी है। क्योंकि हमारे पौराणिक कथाओं के अनुसार भी न्याय की देवी की अवधारणा चली आ रही है, इसलिए हमारा न्याय व्यवस्था में यह अधिकांश न्यायालयों में आप अवश्य देखे होंगे कि वहाँ एक महिला की चित्र होता है या मूर्ति होती है जिस पर काले रंग की पट्टी बंधी होती है। इसके बारे ही आज हम लोग विस्तार से देखेंगे। आप लोग अवश्य इसे बिना स्किप किए हुए देखें। हमारा न्याय व्यवस्था संविधान पर आधारित कानून पर चलता है, इसलिए हमारे कानून को कोई भी हो जब अपराध करता है उसे कानून में बनाए नियमों पर ही न्याय कर दोषी पर कार्रवाई करने का प्रावधान है। जो भी हमारे देश में नियम कानून बना है वह हमारे संविधान में बने नियमों के आधार पर बना है और हमारे साथ अगर अन्याय होता है तो उसकी न्याय व्यवस्था में कानून के आधार पर ही दोषी करार कर सज़ा सुनाई जाती है, कार्रवाई की जाती है। इसलिए न्याय की देवी के आंखों में पट्टी बंधी होती है कि न्याय में, कानून में किसी भी दृष्टिकोण से सभी एक बराबर हैं, चाहे वह कोई पदाधिकारी हो, चाहे वह गरीब हो, चाहे वह अमीर हो, जो भी हो, जो हम भारतीय हैं, सभी के लिए कानून बराबर है और जो दोषी है उसे सज़ा मिलनी चाहिए। इस कारण जो भी दोषी हों उसे सज़ा मिलती है, चाहे वह आम जनता हो या कोई पदाधिकारी हो या कोई लोक सेवक हो। इस कारण हम आम जनता को भी सजग व सतर्क रहना चाहिए कि हम लोग कोई भी काम कानून की नज़र में दोषी ना हो। यदि कोई पदाधिकारी या लोक सेवक द्वारा अन्याय किया जाता है, गलत काम किया जाता है, जो भी कानून के खिलाफ किया जाता है, तो हम आम जनता को भी उसके खिलाफ शिकायत कर दोषी को सज़ा दिलाने का प्रयास अवश्य करना चाहिए, जिस हम लोग न्याय व्यवस्था को बनाए रख सकें। इस कारण हमारे न्याय की देवी के आँखों पर पट्टी बंधी होती है और उसके लिए सब बराबर है। लेकिन कभी-कभी इस न्याय की देवी के सामने भी हम आँख वालों में गलती किया करते हैं, जो सबसे बड़ा अपराध है, जिसे न्याय की देवी कभी माफ़ नहीं करेगी। आप लोग ध्यान देखेंगे, बहुत अधिक ऐसे शिकायत मुझे कॉल कर आने लगे हैं, सर मैंने इस तरह की एक शिकायत की थी, जिस कारण पदाधिकारी द्वारा मुझे ही गलत आरोप में फंसाया जा रहा है। इतना ही नहीं, मैं खुद इसका भुक्तभोगी हूँ, मुझे भी बहुत तरह से परेशान किया गया, अब भी किया जा रहा है। लेकिन हम भी न्याय की व्यवस्था के आधार पर हम भी उसके खिलाफ लड़ना शुरू किए और अगेंस्ट करप्शन 99 चैनल बनाकर आप लोगों को भी सजग और सतर्क करना चाहते हैं कि न्याय की व्यवस्था हम सभी के लिए बराबर है, चाहे जो भी दोषी हों उसके खिलाफ हम सभी अवश्य शिकायत करें और अपने को न्याय दिलाने का प्रयास अवश्य करें। यदि हम आम जनता इस न्याय व्यवस्था में अपना ध्यान नहीं देंगे तो हमारा न्याय व्यवस्था और अधिक चौपट हो जाएगा, क्योंकि न्याय की देवी के आँखों में तो पट्टी बंधी होती है, लेकिन वहाँ भी कुछ ऐसे व्यक्ति हमें मिले हैं जिसके साथ अन्याय किया गया है और कुछ न कुछ उसका प्रमाण भी मुझे दिखाया गया है। इसलिए मैंने यह वीडियो बनाया जिसे आप लोग अवश्य देखें और पूरा बिना स्किप किए हुए देखें। अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो इसे शेयर अवश्य करेंगे, जिससे हम आम नागरिक इस व्यवस्था को ठीक रखने में कुछ योगदान कर सके। जय हिंद।